कुछ नहीं इसको सब्सक्राइब करने के लिए हम बास क्या करते हैं जो गिभन क्वांटिटी है इसको हम ले जाल रिए ए हिए इसको मी लेजा दे हैं सॉपोज, इस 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 सिटानोink जाना है है स्क्वेरिंग बोच साइड्स स्क्वेरिंग और आजएगा स्क्वेर इकर स्वेरिंग यह पहला बाला स्क्वेर रूठ है यह हाट जाएगा ठीक है तो यह जाएगा हमाला 6 plus square root of 6 plus square root of 6 plus square root of 6 so on see this quantity is again your x okay so I can write x square equals to 6 minus x sorry 6 plus x or I can write x square minus x minus 6 equals to your 0 okay so now this is a quadratic equation क्वाटर की क्वेरिंगे दो टेकनिक है हमारे पास एक है तुमारा जो पर्फेक्ट स्क्वेर मेथड जहां पर हमारा मिलेगा x equals to minus b plus or minus square root of b square minus 4c by 2a और यहां पर जैसे है जहां पर तुमारा फेक्टरेजेशन एजी होता है और अगर फेक्टरेज कर भी कर सकते हैं इसा हमारा दो नमबर चूज करना है हो जाएं जैसे कि यह दोनों का तुमारा multiplication जो है तुमारा 6 होना चाहिए और जो तुमारा दोनों नमबर को हमरे अगर एड करेंगे तो फिर minus x होना चाहिए ठीके, तो यह कौण कौण सा नमबर है, यह है दुम्हारा, माइनस 3 और 2, यह दुनो नमबर को हम मुल्टिप्लाय करेंगे, भी कितिना आजाएगा यह, माइनस 3 इंटू 2, माइनस 6, और माइनस 3, प्लस टो इक्वाल टो आजाएगा दुम्हारा, minus 1 ठीक है तो यहां के ऐसा कर सकते हैं x square minus दो है minus 3x plus 2x minus 6 equals to 0 तो फेक्टराइज करें तो x x minus 3 plus 2 x minus 3 equals to 0 और यह आ जाएगा तो मारा x minus 3 into x plus 2 equals to 0 ठीक है तो मारा value आ जाएगा है x equals to 3 और minus 2 ठीक है तो तुमार जो result आएगा इसका value कितना 3 और minus 2 but minus 2.this number is not possible in this case क्योंकि यह तुमारा होगत तुमारा फिर imaginary आ जाएगा ठीक है तो so this is your correct answer okay आएजी तो यह टेक्नी में भी ट्राय करके दखो क्मारा equation यह है minus b that equals to your minus of minus 1 that equals to your plus 1 plus or minus square root of b square minus 4ac b square will be your 1 minus 4ac plus 24 एगने 4 into 6 into 1 by 2 that equals to 1 plus or minus square root of 25 is 5 by 2 that equals to 6 by 2 is your 3 and 1 minus 5 is minus 4 by 2 is your 2 ठीक है तो अगर ऐसा टाइप का हमारा question है तो हम इसको इसी टेक्नीक में serve कर सकता है ठीक है सेम अगर यहां पर minus है तो भी बियान कर सकता है लेकिन यहां पर जो तुमारा उल्टा आ जाएगा यह x equals to आ जाएगा तो और 2 और minus 3 आ जाएगा तो यहां पर फिर हम 2 को choose करेंगे ठीक है चोलो नहीं तो देख लेते हैं इसको भी कैसा होता ही लिए ठीक है सपोज यह तुमारा question है अभी जहां पर plus था यह minus होगिया है यह minus यह भी minus यह भी minus यह भी minus और यह भी minus दिस इसको भी जाएगा 6 minus square root of 6 minus square root of 6 minus so on दिस इसको भी मारा जाएगा x square equals to 6 minus x this implies x square plus x minus 6 equals to 0 तुम एसा दो numbers चूज करेंगे जिसका addition कितना होगा add करेंगे तो आएगा तुमारा plus x और यह दों multiply करेंगे तो आएगा 6 into 1 6 तो यह कितना होगा तुमारा sorry minus 6 into 1 minus 6 तो यह आजाएगा तुमारा कितना है 3 or minus 2 so x square plus 3x minus 2x minus 6 equals to 0 तो यह आएगा x कमार लेंगे तो x into x plus 3 minus 2 into x plus 3 equals to 0 this implies यह आजाएगा तुमारा x plus 3 into x minus 2 equals to 0 this implies x equals to minus 3 or 2 तो यह फिर हमारा है correct answer तो यह आजाएगा कितना 2 ओके got it hope you understood this type of problem अगर ऐसा टाइब का problem आता है कहीं पी competitive exam या फिर कहीं पे भी तो hope करता हम भी आपका कभी भी घलत नहीं होगा all the best guys for your exam thank you अगर आप लाइक करते हैं वीडियो को please like the video and share with your friends and please subscribe the channel to support us thank you thank you very much all the best